हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल jobfunda club में। जैसा कि दोस्तों आप लोगों ने मेरे थंबनेल में देख लिया है, oxford public school से रिक्वायरमेंट आई है दोस्तों और काफ़ी अच्छा अपॉर्चुनिटी है दोस्तों, क्योंकि मैंने इसमें देखा यहाँ पर सेवेंथ पे ऑफर होने वाली है दोस्तों, तो इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी क्या हो सकती। तो फ्रेंड्स इसमें हम पूरा चीज़ों को पूरा मतलब डिटेल पूरी कवर करेंगे दोस्तों। यहाँ पर देखिए मैं आप लोगों को इसकी साइट पर ले जाकर दिखा रही हूँ आप लोगों को। जब आप इसकी साइट पर आएंगे दोस्तों तो देखिए oxford public school करके है, यहाँ पर देखिए सारी नोटिफिकेशन सारी चीज़ें यहाँ पर जा रही है दोस्तों। तो चलिए वीडियो में कवर करते हैं सारी चीज़ों को। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ूँ इससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अब तक आप लोगों ने अपने इस प्यारे से चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इंतज़ार किस बात का कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों सब्सक्राइब करने के साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि जो भी अपडेट होती है वीडियोस की वो सारी आपको मिलती रहे। और दोस्तों चैनल वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल को शेयर भी करिए अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि उनकी भी मदद हो। तो देखिए जैसे ही दोस्तों मैंने उस एडवर्टीजमेंट पर क्लिक किया, देखिए यहाँ पर हम आ जाते हैं। देखिए पीजीटी में जो सब्जेक्ट मांगा गया है वो है English, Hindi, physics, chemistry, maths, sociology and political science. और यहाँ पर देखिए दोस्तों जो एलिजिबिलिटी होने वाली है वो post graduation with BEd, experience five years का होना चाहिए आपके पास अगर आप पीजीटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं। और अगर टीजीटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो दोस्तों English, maths, physics, chemistry, biology and Sanskrit है यहाँ पर। यहाँ पर आपकी एलिजिबिलिटी जो है वो फ्रेंड्स पोस्ट मतलब आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया हुआ होना चाहिए दोस्तों, और आपके पास बीएड भी होना चाहिए और साथ में आपके पास थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए फ्रेंड। उसके बाद अगर आप PRT के लिए अप्लाई करो तो देखिए यहाँ पर PRT के लिए भी चीज़ें मेंशन है कि अगर आप इंग्लिश है आपका सब्जेक्ट, हिंदी है, सोशल स्टडीज़ है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर जो एलिजिबिलिटी है दोस्तों आपने बीए या बीएससी ऑनर्स में किया होना चाहिए और साथ में आपके पास बीएड होना चाहिए दोस्तों। और अगर आप PRT के लिए भी अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए फ्रेंड। फिर देखिए PRT slash TGT, तो यहाँ पर कंप्यूटर साइंस के लिए भी टीचर चाहिए। तो देखिए यहाँ पर जो एलिजिबिलिटी है वो MCA from recognised university से आपने किया होना चाहिए दोस्तों। तो ये सारे सब्जेक्ट को मैंने पढ़ लिया है दोस्तों। बात कर लेते हैं वैकेंसी आई कहाँ से है। तो ये वैकेंसी आई है रांची झारखंड से दोस्तों। सीबीएसई एफिलिएशन है दोस्तों इसका। और दे, देखो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आगे भी बात कर लूँ कि यहाँ पर जो है चीज़ें कि applicant must be fluent in English, यानी कि अगर आप यहाँ पर अप्लाई कर रहे हैं तो आप फ्लुएंट होने चाहिए इंग्लिश में, खाली हिंदी और संस्कृत के जो कैंडिडेट अप्लाई करेंगे उनको छोड़कर। तो देखिए यहाँ पर मेंशन है कि एक्सेप्ट हिंदी एंड संस्कृत के कैंडिडेट, ओके। उसके बाद सैलरी देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर as per seventh pay along with updated DA plus other allowance मिल रहा है दोस्तों। तो देखिए जहाँ पर भी सेवेंथ पे की बात आ जाती है फ्रेंड्स आप समझ सकते हैं, अगर सेवेंथ पे है अगर आप पीजीटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आपकी सैलरी आराम से फिफ्टी थाउजेंड अबव बनेगी दोस्तों, डीए अलाउंस वगैरह को जोड़कर उससे ज़्यादा भी जा सकती है। और अगर टीजीटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो फोर्टी के तो अबव ही जानी है आपकी सैलरी सेवन्थ पे के हिसाब से। कभी-कभी कहीं-कहीं pgt teachers को तो सत्तर तक भी देते हैं दोस्तों, सेवेंटी थाउजेंड तक भी देते हैं। तो यहाँ पर ये जो साइट है ये जेन्युइन है साइट है दोस्तों, मैंने इसको पता किया है, मतलब मैंने एक बार मैं क्रॉस चेक मैं क्रॉस चेक करती हूँ दोस्तों, उसके बाद ही मैं आप लोगों को यहाँ पर बताती हूँ फ्रेंड्स। लेकिन फिर भी अगर आप लोग चेक करना चाहें तो चेक कर सकते हैं अपने स्तर से भी। तो यहाँ पर सेवेंथ पे है, तो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छी चीज़ है दोस्तों। और ये जो वैकेंसी निकली है ये देखिए 20 तारीख को ये आ गई थी, तो 20 से यहाँ पर क्या है apply from within a twenty days. तो आज 21 तारीख है दोस्तों, तो अभी मतलब आपके पास 20 तारीख मतलब 20 दिन आप लोगों को मिलने वाले हैं। यानी कि जब ये वैकेंसी कल पब्लिश हुई थी 20 तारीख को, तो उस दिन से लेकर 20 दिन आपके पास है अप्लाई करने के लिए दोस्तों। तो आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं फ्रेंड्स। आप लोग देख लीजिए, क्योंकि मेरे हिसाब से तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अगर आप लोग एक्सपीरियंस्ड है और आप लोगों ने कहीं और का एक्सपीरियंस अच्छा गेन किया है और आप लोग पढ़ाना चाहते हैं, विलिंग है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। और यहाँ पर अगर आप दोस्तों अदर स्टेट से हैं तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर ऐसा कहीं कुछ मेंशन नहीं किया गया है कि अगर आप अदर स्टेट से तो अप्लाई नहीं कर सकते। और फ्रेंड्स यहाँ पर फीस वगैरह भी कुछ बताई नहीं गई है दोस्तों, तो अच्छा अपॉर्चुनिटी रहेगा अप्लाई करने का। देखिए हम बैक होकर फिर से इसकी साइट पर आते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि आप लोग यहाँ पर देखिए ये देख सकते हैं, ये जो एडवर्टीजमेंट दिख रही है। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर देखिए लिखा है कि click here for teachers recruitment. तो यहाँ पर जब आप लोग क्लिक करेंगे तो आप लोगों को फॉर्म मिल जाएगा। फॉर्म कैसे भरना है, जैसे अगर मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया तो देखिए जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखिए आप लोगों को है कि न्यू रजिस्ट्रेशन है, तो आपको पहले अपनी सारी चीज़ों को रजिस्टर करके सबमिट करना पड़ेगा दोस्तों। उसके बाद ही आप यहाँ पर आगे बढ़ सकते हैं फ्रेंड्स। तो आप लोग एक बार देख लीजिएगा। उसके बाद भी अगर आप लोगों को कोई क्वेरी, कोई डाउट होता है फ्रेंड्स, तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में, मैं आप लोगों की हेल्प करूंगी फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स मैं तो यही कहूँगी कि अच्छा मौका है, आप लोग अप्लाई करिए। और देखिए यहाँ पर भी फ़ोन नंबर मेंशन है, तो अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप यहाँ पर भी कॉल करके वेरीफाई कर सकते हैं दोस्तों। तो इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, मैं मिलूंगी आप लोगों से अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। और हाँ फ्रेंड्स, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इंतज़ार किस बात का कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वैल्यूएबल वीडियोज़ लेकर आती रहती हूँ दोस्तों। All the best.